Hello everyone, welcome to my channel. आज डिस्कस करते हैं american war of independence के बारे में। So the American War of Independence culminated in the freedom of the American colonies and laid the foundation of the first democratic government with the written constitution in the world. अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम अमेरिकन कॉलोनीज जो थे उसके फ्रीडम के साथ ख़त्म हुआ और वर्ल्ड में एक लिखित संविधान के साथ पहली लोकतंत्र वाली सरकार की नींव रखी। It introduced new political, social and economic structure in the United States of America. इसने यूएसए में नई राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक संरचना को इंट्रोड्यूस किया। It was not only a war against the colonial domination of England but was also fought against aristocracy. मतलब जो हाई क्लास के लोग हैं सोसाइटी के अंदर, उसी को क्या बोलते हैं? एरिस्टोक्रेसी। एंड रिएक्शनरी एलिमेंट्स, मतलब जो पॉलिटिकल और सोशल प्रोग्रेस या रिफॉर्म के अगेंस्ट हो। तो ये वॉर ना केवल इंग्लैंड के कॉलोनीज में जो डोमिनेशन थे उसके अगेंस्ट एक वॉर थी, बल्कि इसके साथ साथ यह एरिस्टोक्रेसी और रिएक्शनरी एलिमेंट्स के विरुद्ध भी लड़ी गई थी। अब इसके सरकमस्टेंसेस देखते हैं। फर्स्ट पॉइंट है सेवन इयर्स वॉर, सप्तवर्षीय युद्ध। End of the Seven Years War in 1763 and the transfer of Canada from France to England removed the fear of French attack from the minds of the Americans. They could now fully focus on countering the British adversities. 1763 में सेवन इयर्स वॉर का एंड हुआ और फ्रांस से इंग्लैंड कनाडा के ट्रांसफ़र ने अमेरिकन्स के दिमाग में से फ्रेंच के हमले का डर दूर हो गया। वो अब पूरी तरह से ब्रिटिश प्रतिकूलताओं मतलब विरोध का मुकाबला करने पर ध्यान दे सकते थे। अब सेकंड पॉइंट है ग्रैनविल मेजर्स, ग्रैनविले उपाय। British PM Grenville passed a series of acts which affected the interest of the American colonies such as the Sugar Act of 1764, the Stamp Act of 1765, the Quartering Act, etc.
ब्रिटिश पीएम ग्रैनविल ने अधिनियमों की एक सीरीज पास की जिससे अमेरिकन कॉलोनीज के इंटरेस्ट प्रभावित हुए, जैसे 1764 का चीनी अधिनियम, 1765 का स्टाम्प अधिनियम और द क्वार्टरिंग एक्ट आदि। These measures were severely opposed by the colonists. They raised the slogan no taxation without representation, thus insisting for the American representation in the English Parliament. इन उपायों का कॉलोनिस्ट ने कड़ा विरोध किया। उन्होंने नारा दिया नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, मतलब प्रतिनिधित्व के बिना कोई कर नहीं। इस प्रकार उन्होंने इंग्लिश पार्लियामेंट में अमेरिकी प्रतिनिधित्व पर जोर दिया। अब थर्ड पॉइंट है टाउनशेंड लॉज, टाउनशेंड अधिनियम। British minister Townshend imposed new taxes on glass, paper, tea, paints in 1767. 1767 में ब्रिटिश मंत्री टाउनशेंड ने कांच, कागज, चाय, पेंट आदि पर न्यू टैक्सेस को इम्पोज किया। The Americans protested this measures and boycotted British goods. अब होता क्या है कि जो अमेरिकन्स ने इन उपायों का विरोध किया और ब्रिटिश के सामानों का बहिष्कार किया, मतलब बैन किया। अब इन प्रोटेस्ट ने ब्रिटिश सोल्जर्स के द्वारा पाँच अमेरिकन्स की हत्या कर दी गई, जिसे बॉस्टन मैसेक्रे के रूप में जाना जाता है। फोर्थ पॉइंट है Boston Tea Party. In 1773 a new Tea Act was passed imposing a tax on import of tea which was protested by Americans. 1773 में एक नया चाय अधिनियम को चाय के इंपोर्ट पर टैक्स इम्पोज करने हेतु पास किया गया था, जिसका अमेरिकन्स ने विरोध किया था। A group of Americans dressed as Red Indians climbed on the ships and threw away the tea bundles into the sea at the Boston Harbor. This event was known as the Boston Tea Party. आदिवासियों के रूप में कपड़े पहने अमेरिकन्स का एक ग्रुप जहाज़ों पर चढ़ गया और बॉस्टन पोर्ट पर समुद्र में चाय के बंडल को फेंक दिया। इस बॉस्टन टी पार्टी के रूप में भी इसे जाना जाता है। अब फिफ्थ पॉइंट है फिलाडेल्फिया कांग्रेस।
In 1774 and 1775, representatives of American colonies met twice at Philadelphia. They appealed to the British king to remove restrictions on industries and trade and not to impose any taxes without their consent, which was rejected by the British monarch. 1774 और 1775 में अमेरिकन कॉलोनीज के रिप्रेजेंटेटिव्स ने फिलाडेल्फिया में दो बार मुलाकात की। उन्होंने ब्रिटिश राज से इंडस्ट्रीज और ट्रेड पर रिस्ट्रिक्शन को हटाने और उनकी सहमति के बिना कोई भी टैक्स लागू ना करने की अपील की, जिसे ब्रिटिश राज ने रिजेक्ट कर दिया था। As a last attempt, an olive branch petition was sent to the British King George III, who rejected it. Thus, American colonists decided to unite in their fight against the British. Last attempt के रूप में ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज थर्ड को ऑलिव ब्रांच पिटीशन मतलब एक फॉर्मल रिटर्न रिक्वेस्ट भेजी गई, जिसने इसे भी रिजेक्ट कर दिया। इस प्रकार अमेरिकन कॉलोनीज ने अंग्रेज़ों के विरुद्ध अपनी लड़ाई में यूनाइट होने का डिसीज़न लिया था। अब सिक्स्थ पॉइंट है डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस, स्वतंत्रता की घोषणा। A pamphlet named Common Sense began to be circulated in the colonies, which attacked the idea of hereditary monarchy and advocated democratic government. The pamphlet inculcated the fighting spirit among the Americans. Common Sense नाम के एक पैम्फलेट को उन कॉलोनीज में सर्कुलेट किया जाने लगा जो राजशाही के विचार पर हमला करती है और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की वकालत करती है। इस पैम्फलेट ने अमेरिकन्स के बीच युद्ध की भावना में वृद्धि किया। Ultimately on 4 July 1776, the American Declaration of Independence was adopted by the Continental Congress. The declaration included the ideals of human freedom in it and laid emphasis on the unalienable rights of man, namely life, liberty and pursuit of happiness. 4 जुलाई 1776 को अमेरिकी स्वतंत्रता की घोषणा कॉन्टिनेंटल कांग्रेस द्वारा अपनाई गई। इस घोषणा पत्र में ह्यूमन फ्रीडम के आदर्शों को शामिल किया गया और व्यक्तियों के अनएलिनेबल राइट्स पर जोर दिया गया, मतलब ऐसी राइट्स जिससे कभी भी छीना नहीं जा सकता, नेमली लाइफ, लिबर्टी, जीवन, स्वतंत्रता और सुख की तलाश, तो इस पर जोर दिया गया था। अब इवेंट्स ऑफ द वॉर देखते हैं। The war started in 1775 when the first battle was fought between the British soldiers and the colonial militia at Lexington in Massachusetts. War 1775 में शुरू हुआ जब मैसाचुसेट्स के लेक्सिंगटन में ब्रिटिश सैनिकों और कॉलोनियल मिलिशिया के बीच पहली लड़ाई लड़ी गई थी। Soon George Washington assumed the command of the Army of the American colonies. The British General Gage won a victory at Bunker Hill. जल्द ही जॉर्ज वॉशिंगटन अमेरिकन कॉलोनीज की सेना की कमान संभालते हैं। ब्रिटिश जनरल गेज ने बंकर हिल में जीत हासिल की। In 1776, the British forces led by Sir William Howe defeated Washington in the Battle of Long Island. However, the army of American colonies commanded by General Gates defeated British troops at Saratoga in October 1777. 1776 में सर विलियम हाव के नेतृत्व में ब्रिटिश सेना ने लॉन्ग आइलैंड की लड़ाई में वाशिंगटन को हराया। हालाँकि जनरल गेट्स की कमान में अमेरिकन कॉलोनीज की सेना ने अक्टूबर 1777 में सैराटोगा में ब्रिटिश सेनाओं, मतलब जो जितने भी सैनिकों हैं, सोल्जर्स हैं, उसको हराया। The victory at Saratoga marked a turning point in the war. The French troops under Lafayette came to the help of the American colonies. Saratoga जो है उसमें क्या हुआ था कि सैराटोगा में जीत ने युद्ध में एक टर्निंग पॉइंट को मार्क किया। लाफायेट के तहत फ्रेंच के सैनिक कॉलोनीज, जो जितने भी अमेरिकन कॉलोनीज है, उसकी मदद के लिए आए। Finally the British troop under the command of General Cornwallis surrendered to Washington at Yorktown in 1781. The war came to an end by the Treaty of Paris in 1783. General Cornwallis की कमान के तहत ब्रिटिश सैनिकों ने 1781 में यॉर्कटाउन में वॉशिंगटन के सामने आत्मसमर्पण कर दिया, मतलब सरेंडर कर दिया। 1783 में पेरिस की संधि द्वारा युद्ध समाप्त हो गया। अब result of American War of Independence को देखते हैं। फर्स्ट पॉइंट है the American revolt knocked the bottom out of the colonial system. ठीक है, the British politicians came to know that they should have to give up the policy of exploitation of the colonies. Only they, they would be able to maintain their sway on the colonies. अमेरिकी विद्रोह ने कॉलोनियल सिस्टम के निचले हिस्से को बाहर कर दिया। ब्रिटिश पॉलिटिशियंस को पता चल गया कि उन्हें शोषण की नीति छोड़नी होगी, तभी वे कॉलोनीज पर अपना डोमिनेशन बनाए रख पाएंगे। अब सेकंड पॉइंट है the personal rule of George third came to an end as a result of this war and Lord North had to resign from his post. इस वॉर के रिजल्ट में जॉर्ज थर्ड का व्यक्तिगत शासन खत्म हो गया और लॉर्ड नॉर्थ को अपने पोस्ट से रिजाइन देना पड़ा। थर्ड पॉइंट है as a result of American War of Independence a new English empire flourished as a large number of English people settled in American Canada. एक नया अंग्रेजी साम्राज्य पनपा वहाँ पर, क्योंकि बहुत सारे अंग्रेजी लोग अमेरिकन कनाडा में बस गए। फोर्थ पॉइंट है Ireland was permitted to make laws as a result of this war and she was granted legislative independence in 1782. Ireland को इस युद्ध के परिणाम में कानून बनाने की अनुमति दी गई थी और उसे 1782 में लेजिस्लेटिव इंडिपेंडेंस दी गई थी।
फिफ्थ पॉइंट है, the French Revolution was greatly influenced by this war. The French soldier who fought in this battle began to think in terms of their own independence and heralded the revolution in France. अब होता क्या है कि फ्रांसीसी क्रांति इस युद्ध से बहुत प्रभावित हुई थी। इस लड़ाई में लड़ने वाले फ्रांसीसी सैनिकों ने अपनी इंडिपेंडेंस रिवॉल्यूशन के टर्म्स में सोचना शुरू कर दिया था और फ्रांस में शुरुआत की। सिक्स्थ पॉइंट है, Though England had to give up her authority over America as a result of this war, her sway over India was strengthened. हालांकि इस युद्ध के परिणाम में इंग्लैंड को अमेरिका पर अपना अधिकार छेड़ना पड़ा, मतलब सारा जो उनका राइट्स है, अधिकार है जो भी, उसको क्या करना, छोड़ना पड़ा, लेकिन भारत पर उसका डोमिनेशन मजबूत हो गया। Thus England failed in her goal and the American War of Independence eclipsed her power and prestige. इस प्रकार इंग्लैंड अपने लक्ष्य में फेल रहा और american war of independence ने उसकी शक्ति और प्रतिष्ठा को ग्रहण कर लिया। रामसे मुयर लिखते हैं, the triumph of faith and courage which the leadership of Washington inspired in the colonists led them to the final victory in the great but a arduous struggle. विश्वास और साहस की जीत जो वॉशिंगटन के लीडरशिप ने कॉलोनिस्ट में प्रेरित की और उन्हें महान लेकिन कठिन संघर्ष में फाइनल विक्ट्री, अंतिम जीत के लिए प्रेरित किया। So thank you for watching my lecture. Please comment करके बताएं कि अगली वीडियो कौन सी टॉपिक पर चाहिए and please subscribe to my channel.